वीके न्यूज राश्ट्र के नाम संगर्श कर रहे हैं यही वही ट्विट है अब भारत में हुंडई पीजा हट के लिए मुश्किल का सबब बन चुकी है हुंडई पाकिस्तान ने अपने ट्यूटर हेंडर पर हैंस्टेक कश्मीर सोलजर डे का इस्तमाल किया है जो कश्मीर एक जूटता दीवस को संभोधित क हाला कि इस ट्विट को देखने के बाद भारतिय ट्यूटर यूजर्स बेहत गुस्से में अभी हुंडई का मामला शान्त ही नहीं हुआ था कि कमपनी भी कूद पड़ी है जिसके बाद लोग भी गुस्से में आ गए और कमपनी को नसीहत देने लगे हैं कि वो राजनीती स साथ ही चेतावनी भी दी है कि भारत एक बड़ा बाजार है ऐसे में भारत से पंगा लेना उन्हें मुश्किलों में डाल सकता है और अब ये गुस्सा रंग लाया है कश्मीर के बारे में पाकिस्तान ने दुश प्रचार के साथ खड़े होने और ट्वीट करने वाली विद पाकिस्तान में अपने हैंडल से किये गए ट्वीट से पला जाड लिया और नामी पीजा ब्रांड पीजा हट ने भी कश्मीर पर पाकिस्तान से सुर से सुर मिलाने वाले अपनी पाकिस्तानी हैंडल के ट्वीट से किनारा कर लिया है इस तरह विदेशी कंपनियों के जरिय भारत विरोधी जो साजिस्क पाकिस्तान ने रची थी वो फेल हो गई है पीजा हट ने अपने बयान में कहा है कि वो सोचल मीडिया पर जारी एक पोस्ट का समर्थन नहीं कर रहे और नहीं उसमें लिखे विचारों का सही मानते हैं कमपनी ने लिखा है कि वो भारत के भाई बहनों की सेवा करने और उनके इज़द देने के लिए अपने संकल को पूरा करना है बता दे कि पीजा हट की पाकिस्तानी हैंडल से कश्मीर सॉलिडेटरी पर पाकिस्तान की कश्मीर पर प्रोपेगेंड़ा का समर्थन करते हुए ट्विट हुआ था ये ट्विट भी उस हैंडल से ट्विट डिलीट कर दिया गया इससे पहले मल्टिनेशनल फूट चेन के अपसी ने भी अपने पाकिस्तानी हैंडल से कश्मीर पर किये गए ट्विट पर माफी माग ली थी बता दे कि देश भक्तों के गुस्से का फूटने का सिलसला उस वक शुरू हुआ था जब दो दिन पहले कोरिया की कार कमपनी हुंड़ाई और किये गए ट्विट सामने थे दोनों कमपनियों के पाकिस्तानी ट्विटर हैंडल पर कश्मीर सॉलिडेटरी पर पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा का समर्थन करते हुए ट्विट किये गए थे इस पर देश भक्तों ने दोनों कम्पनियों को घेरा और उनके उपादों को बाइकॉड करने का फैसला लिया तो कम्पनियों के हाग पैर फूल गए आनन फारन में हुंड़ई ने अपना बयान जारीकर पाकिस्तानी हैंडल से हुए टूइट से किनारा कर लिया फिर बारी KFC और पीजा हट की आए इन दोनों के प्रोडेट के भी बाइकॉड का फिलसिला देश भक्तों ने किया और नतीजे में दोनों मल्टिनेशनल कम्पनियों को माफी मागने पड़ी है मतलब साफ है भारस से अगर कोई पंगा लेगा देश भक्तों से पंगा लेगा तो उसका यही हाल होने वारा है अब आपकी क्यारा इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए और अचित अमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रही है वीके न्यूस राश्ट के नावड़